हलो फ्रेंड ये देखिए बहुत सारा इस तरह है मैं तीन पीस कपड़ा रख ली हूँ ये देखे फ्रेंड फोट्टी थी साइच का मैं इस तरह फर्मा कटिन कर ली हूँ ये देखे ये कलेंडर का है इस तरह है ये देखे मैं कटिन कर ली हूँ फर्मे को रखे किस तरह कटि बखलेगी करेíamos देखे इस तरह में आस्तर का कपड़ रख लें ये पीसं का कपड़ा है जोटी होता कि इसका जो साधा बेंुप अब अगर होता है यह कि इस तरह मैं इसका कपड़ा रख लें कि लिए कि इसको इसको इस तरह फर्मा रखें कि कि स्टरह कटिन की जाता है एक ये बार में आप चार-5-3-4 लाओज कर सकती है तो फिरंड पीछिए यह पीछे का कपड़ा और क्या है ऑग्य करके के शिली नहें के बाद में दिखाएगी परेंड डीजाइन किस तरह कले में बनता ऊभी मैं बताएगी ते तीर आगर आपको जो भी फिटिंग साइज है आपका कटिंग कर लेने का एक जो भी आपका पेपर का कटिंग में हुआ है उसको आपको रख लेने का है उसको रख रख के कटिंग करने का है आप रख के बार बार कटिंग करेंगे तो आपका परफेक्ट कटिंग बैट जाएगा और सिलिंग बा करने आधा इंची में पहले से कटिन करके रखे हूं फरमा को इसके लिए कटिन करने के जरूर्थ नहीं पड़ा है। वे इसको भी उसी तरह है यहां पे kट मार देगी इसको मैं साइड रख देगी इसको मैं साइड रग रख के मैं लायिनंग कर लेगी कि यह देखिए इस तरह मैं लाइनिंग कर लेगी टेक्स के लिए देखिए इस तरह टेक्स लगा देगी में यह देखिए इस तरह कि यह देखिए मैं दो इंची का चौड़ाई टेक्स का लिए हूं आपका बड़ा साइज है तो आपको ज्यादा यहां पर चौड़ाई लेने की ज़रूरत नहीं है तो फिर देखिए इस बार एक की बार में तीन बेलाउच का कटिन हो गया है और फिर इसको भी साइट रख देगी अभी में बाजू कटिन कर लेगी देखिए बाजू कटिन कर लेगी अभी में पर इसका बाजू नहीं बनाने का है कि कपड़ा बचा हुआ है इससे में बाजू का कटिन कर लेगी दिखिए इस तरह यह देखिए फिर इसको इस तरह रखके आप कटिन कर सकते हैं यह कि इस तरह बाजू भी कटीन हो गया है इस तरह नभी मैं बेल्ट पट्टी कटीन कर लेगी देखें कि कि इसमें बढ़ाने जरूत नहीं है मैं बढ़ा के कटीन के थी इसको भी साइट रख लेगी एडिके फिरिंट परफेक्ट कटीन हो गया है यह देखे फ्रेंद यह जो कपड़ा बचा हुआ क्रास में देखे इस तरह जो क्रास में है यह तुलपाई के कपड़े में आ जाएगा देखे इसको मैं साइड रख लेगी मैं कटिन कर लेगी कपड़े पर अस्तर को रखके मैं कटिन कर लेगी यह देखिए इस तरह बाजू कटिन करके हो गए इसको भी मैं साइड रख देगी अस्तर को रखके मैं कपड़े को कटिन कर लेगी करें करें कि यह देखिए एक साइड में इस तरह टिकली है डिजाइन है दूसरे बाजू डिजाइन नहीं है यह देखिए फिर भी में उसी तरह कटिन करेंगी देखिए यह देखे फ्रेंड मैं बाजू को इससे कटिन लंबा कर रहे हूं क्योंकि यह डिजाइन है डिजाइन को मैं कटिन करके एक पीस आगे कर साइड में जॉइंट करेंगी दोनों में आधा-धा आना चाहिए इसके लिए मैं बड़ा कटिन कर रहे हूं जॉइंट करने पर छोट मैं एक फर्मा से तीनोंब लाँज को कटिन कर देए और फ्रेंड अब ही मैं इसको साइड रखे अगे इसको भी संधर लेगी इसको लेगी यह देखी फ्रिंड, ये जो कपड़ा hook button में आजाएगा, उसी तरह मैं इसका भी cutting कर लेगी, ये देखी फ्रिंड, इस तरह मैं design को cutting कर दी हूँ, इसका भी कपड़ा विलाउच का जो hook button होता है, उसमें काम आजाएगा, झाल झाल